Hello everyone, very good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स बताइए आप सब कैसे हो? और मैं तो यही उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और खूब इंजॉय कर रहे होंगे। अभी सुबह ये साढ़े सात बजे का टाइम है। झाड़ू मैंने लगा दी है, डस्टिंग का काम कर दिया है, लेकिन आज इतनी तेज़ हवा चल रही है कि साफ़ सफाई का काम तो दोबारा फिर करना पड़ेगा। पता नहीं इतनी धूल मिट्टी आज कहाँ से आ रही है। दोनों ही बालकनी में, जहाँ पर मशीन लगा रही हूँ ये वाली में और दूसरी साइड वाली में, जो बालू मिट्टी होती है ये पता नहीं कहाँ से आई हुई है और सारी हवा में उड़ के और अंदर जा रही है। अभी एक बार की साफ़ सफाई करने के बाद मैं यहाँ पर मशीन लगा रही हूँ। कपड़े धुलने के लिए डाल देती हूँ, कई दिन से मशीन नहीं लगाई है। वैसे अभी मशीन लगाने के बाद मुझे थोड़ा सा नीटिंग का काम करना है, एक सैंपल बनाऊँगी, तो सोचा कि पहले मशीन लगा देती हूँ, सैंपल कंप्लीट करके आऊँगी, तब तक एक बार के कपड़े धुल के तैयार हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स अभी किचन में आई हूँ और एक बार के कपड़े धुल गए थे तो उनको मैंने मशीन से निकाल दिया है। पानी में से नहीं निकाले हैं, बस टब के पानी में डाल के छोड़ दिए हैं। जब सारे कपड़े धुल जाएंगे, सब काम कंप्लीट हो जाएगा, तब एक बार में ही सारे कपड़े पानी में से निकालूंगी, बाकी के काम तब तक कर लूँगी। और जो सैंपल मैं बना रही थी उसे भी मैंने कंप्लीट कर दिया है। आप सबको दिखाऊंगी कि वो मैंने कैसा बनाया है, जाली वाला डिज़ाइन बनाया है। और मैं यहाँ पर दही को बिलो रही हूँ और मेरी गोद में है मेरे बीच वाले जेठ की पोती ऐना। तो आप सब भी हमारी प्यारी पोती ऐना से मिल लीजिए। तो फ्रेंड्स अब ये शाम पौने चार बजे का टाइम है। विशाल के पापा सासू माँ के लिए दूध गर्म कर रहे हैं और हम दोनों के लिए चाय बनाएंगे। और मैं इस टाइम पे आज दोबारा से साफ़ सफाई कर रही हूँ क्योंकि आज हवा बहुत तेज़ चल रही है और पता नहीं बालकनी में बालू मिट्टी कितनी इकट्ठी हो गई है। बालकनी में तो मैं दो से तीन बार साफ़ सफाई कर चुकी हूँ, थोड़ी सी देर बाद ही बहुत सारी बालू मिट्टी वहाँ पे फिर से आ जाती है। और अंदर भी दरवाजे के नीचे से, और ये जो शीशे हैं इसमें से थोड़ी थोड़ी सी जो दरारें होती हैं उसमें से आती है और पूरे फर्श पे ऐसा लग रहा है जैसे रेत हो गया है। तो इसलिए मैंने सोचा कि बुनाई का काम करने के लिए बैठूंगी तो उससे पहले एक बार झाड़ू लगा देती हूँ, साफ़ सफाई कर देती हूँ, तो थोड़ा सा अच्छा फील होगा। क्योंकि अगर बैठने के बाद चारों तरफ ये दिखेगा कि थोड़ा थोड़ा सा रेत है तो खुद का ही मन नहीं लगेगा। लेकिन इस टाइम पे अब दोबारा पोछा नहीं लगाऊंगी, सिर्फ झाड़ू ही लगाऊंगी। तो अभी मैं साफ़ सफाई कर देती हूँ, तब तक ये सासू माँ को दूध पिला देंगे और हम दोनों के लिए चाय बना लेंगे।
और कपड़े सारे अच्छे से सूख चुके हैं तो इनको भी उतार देती हूँ क्योंकि हवा बहुत तेज़ चल रही है और कपड़े हवा के कारण इधर उधर पलटी मार रहे हैं, कहीं उड़ के नीचे ना गिर जाए। वैसे मैंने बहुत सारी चिटकनियाँ लगा रखी हैं, लेकिन फिर भी इधर से उधर ये पलट ही रहे हैं। तो तेज़ हवा में तो चिटकनी भी ऊपर निकल जाती है और अगर वाइट वाले कपड़े नीचे गिर गए तो फिर से गंदे हो जाएंगे और दोबारा से धोने पड़ेंगे। तो जो सूख चुके हैं इनको उतार देती हूँ। कोई एक आध कपड़ा है जिसमें थोड़ी बहुत नमी बची हुई है तो जो सूखे हुए हैं उनको उतार लेती हूँ। जिनमें थोड़ी बहुत नमी है उनको मैं यहीं पर फिर से सुखा दूँगी। और प्रेस आज नहीं करूँगी, तय भी नहीं लगाऊँगी, ये सब काम मैं कल करूँगी क्योंकि अभी थोड़ा बहुत बुनाई का काम भी करना है और चाय अभी बनी नहीं है तो सोचा कि चाय बनेगी तब तक कपड़े भी उतार के रख देती हूँ। खाली खड़े होने से ये अच्छा है कि कोई काम बचा है तो उसको ही कंप्लीट कर लूँ। तो कपड़े उतार लेती हूँ, फिर बैठकर चाय पियेंगे। चाय पीने के बाद फिर बैठकर बात करेंगे। और मैंने मंगवाया है न्यू फ़ोन, तो आप सबको उसकी Unboxing भी दिखाऊंगी और आप सबको अपना नया फ़ोन भी दिखा। हम कैसे हो आप सब? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। और अभी मैं तो अपना बुनाई का काम कर रही हूँ, तो सोचा आप सबके साथ बैठकर थोड़ी सी देर बात कर लेती हूँ और जो मैंने अपना नया फ़ोन मंगवाया है वो आप सबको दिखा देती हूँ। और कुछ कमेंट्स ये भी आए हुए हैं कि अब आप क्या बना रही हैं, तो सबसे पहले तो यही बता देती हूँ कि अब मैं क्या बना रही हूँ। तो ये देखिए, एक तो मैंने ये जैकेट बनानी शुरू की है। ये पिंक मल्टी कलर की थ्री प्लाई वाली ऊन है, तो इसमें मैंने कोई डिज़ाइन नहीं डाला है, सिर्फ ये जो नीचे बॉर्डर है ये डिज़ाइन वाला बना दिया है। ऊपर वाला सीधी उल्टी सिलाइयों से बिल्कुल प्लेन बनाऊंगी और जो इसके फ्रंट वाले पार्ट बनेंगे उसमें बटन पट्टी के साथ साथ कोई भी अच्छी सी एक केबल बना दूंगी। तो एकदम से सिंपल सोबर इसकी लुक आएगी और देखने में काफ़ी सुंदर लगेगी बनने के बाद। तो इसके अलग-अलग पार्ट अपलोड नहीं करूँगी, इसकी मैं एक ही वीडियो बनाऊंगी, चाहे वो 40 मिनट की या 45 मिनट की इतनी वीडियो बनेगी। तो एक ही वीडियो में मेजरमेंट के साथ इसमें जो डिज़ाइन होगा वो मैं अपलोड कर दूंगी, तो इसकी एक वीडियो बनेगी। और शायद इतनी जल्दी तो अब की बार मैं इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट नहीं कर पाऊँगी क्योंकि आंखें थोड़ी सी मुझे जवाब दे गई हैं चुभन होने लग जाती है थोड़ी सी देर बुनाई का काम करती हूँ तो। नहीं तो मैं चार से पाँच घंटे लगातार बुनाई का काम कर लेती थी, रात को भी लगी रहती थी, आँखों में कोई दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन अब वन वीक से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है। थोड़ी सी देर बुनाई का काम करती हूँ क्योंकि इसमें तो नज़र लगानी पड़ती है, तो चुभन होने लग जाती है आँखों में, फिर इसको रखना पड़ता है। तो अब तो ये है कि धीरे धीरे करके ही बनाऊँगी। और एक दो प्रोजेक्ट मेरे पास व्हाट्सएप पे आया हुआ है और उनको मैंने प्रॉमिस किया था कि मार्च में वो उनको बुनना शुरू करूँगी, लेकिन आगे क्या होगा ये तो किसी को नहीं पता होता। मुझे थोड़ा ही पता था कि मार्च आने से पहले ही मेरी आंखों में दिक्कत हो जाएगी और इतनी देर बुनाई का काम नहीं कर पाऊँगी। तो अब तो ये है कि थोड़ा सा आंखों में आराम आ जाएगा तब उनको बुनना शुरू करूँगी। एक तो गले से शुरू होने वाली लेडीज़ कार्डिगन है, देखने में थोड़ी सी मुश्किल लग रही है, लेकिन बुनने लगेंगे तो इतनी मुश्किल वो होगी नहीं। उसको मैं बनाना शुरू करूँगी, लेकिन तभी करूँगी जब मेरी आंखों में थोड़ा सा आराम आ जाएगा। और एक बेबी गर्ल्स है का जो फ्रॉक होता है उसकी पिक आई हुई है काफ़ी दिनों से और उन्होंने मुझे बोला है कि इसको बुनना बता दीजिएगा। सोचा था कि मार्च में इसको शुरू करूँगी, लेकिन अब थोड़ा टाइम लगेगा, जब आंखों में आराम आएगा ये दोनों तभी शुरू करूँगी। और ये तो मैंने कई दिनों से इसको बुनना शुरू किया हुआ है। इसको प्लेन बुनना है, कोई भी जैसे सैंपल बना रही होती हूँ उससे थोड़ा सा टाइम बच जाता है, तो इसको लेके बैठ जाती हूँ, दो चार सिलाइयाँ बना देती हूँ कि प्लेन ही तो बनानी है, दो दो चार चार करके सिलाइयाँ बनाऊँगी तो भी ये धीरे धीरे करके कंप्लीट हो जाएगा। और मैंने मंगवाया है अपने लिए नया फ़ोन, और मैंने तो क्या मंगवाया है, विशाल के पापा जी ने ही मंगवाया है मेरे लिए। मैं आप सबको दिखाती हूँ, ये देखिएगा, ये मैंने सैमसंग का फ़ोन लिया है, सैमसंग गैलेक्सी एम फिफ्टी वन। ये फ़ोन विशाल के पापा ने मुझे लेके दिया है, क्योंकि मैं काफ़ी दिनों से बोल रही थी कि मुझे वीडियो बनाने में काफ़ी दिक्कत होती है। पहले वाले फ़ोन का जो कैमरा है वो जब स्टार्टिंग में आया तब तो ठीक था, लेकिन बाद में पता नहीं इसमें क्या हो गया, आवाज़ ही मतलब पूरी तरह से रिकॉर्ड नहीं कर पाता। उसमें जब मैं वीडियो शूट करती हूँ, मैं सुनती हूँ तो मुझे अच्छी आवाज़ आती है, लेकिन जब उसको वीडियो को मैं एडिट करके और अपलोड कर देती हूँ तब यूट्यूब पे उसकी आवाज़ कम हो जाती है। ये दिक्कत क्या मुझे नहीं समझ में आई। फिर इस वजह से मुझे दूसरे फ़ोन की ज़रूरत थी और मैं काफ़ी दिनों से बोल रही थी कि मुझे एक दूसरा फ़ोन चाहिए है। कुछ ये भी होता है कि नीटिंग की भी काफ़ी सारी वीडियो हो जाती हैं, ब्लॉग की भी बहुत सारी क्लिप होती हैं जिनको छांटना पड़ता है। कई बार जैसे कहीं पर गए होते हैं, वहाँ से दो ब्लॉग इकट्ठे बना लेते हैं, तो दोनों ब्लॉग की जो क्लिप होती हैं एक फ़ोन में नीटिंग की भी ये भी उसमें स्पेस ही नहीं बचता है।
काफ़ी दिक्कत होती है, किसी ना किसी को डिलीट ही करना पड़ता है, तब जाके एक ब्लॉग कंप्लीट होता है। तो इस वजह से मुझे दूसरे फ़ोन की ज़रूरत थी। तो फिर ये वाला फ़ोन विशाल के पापा ने मुझे लेके दिया है। बहुत ही अच्छा फ़ोन है। बच्चे कह रहे हैं, मम्मी, इसकी जो बैटरी है वो बहुत ही अच्छी है, कैमरा भी बहुत अच्छा है। और मैंने इससे वीडियो वगैरह बना के देखी है, एकदम क्वालिटी बहुत क्लियर है। कैमरा तो जो अभी वीडियो बन रही है इसका भी बहुत क्लियर है। और एक दो बहनों ने ये भी पूछा था कि हमें फ़ोन लेना चाहिए वीडियो बनाने के लिए या कैमरा लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर मैं आप लोगों को अपना अनुभव शेयर करूं तो फ़ोन ही बेटर है हम लेडीज़ के लिए। कैमरा जो है देखिए, अगर हम ज़्यादा महंगा लेंगे तो इतना हमारा बजट नहीं होता है। और जैसे हम बीस तीस हज़ार रुपये तक का सोचे या दस हज़ार का सोचे कि कैमरा ले ले, कैमरा तो आ जाता है, फिर उसमें एडिट का जो है ऑप्शन नहीं मिलता है और सारे काम उसमें हो नहीं पाएंगे, तो फिर हमारे लिए वही समस्या हो जाती है। इसलिए एक अच्छा सा फ़ोन ही ले लें, वही बढ़िया होता है। तो आप सबको मेरा ये सैमसंग का फ़ोन कैसा लगा आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और जैसे ही ये फ़ोन आया है, आते विशाल के पापा ने इस पर गार्ड भी लगवा दिया है, कवर भी लगवा दिया है। इसके साथ ना तो गार्ड आया था ना ही कवर आया था। जो पहले वाला मेरा फ़ोन है रेडमी का, उसके साथ दो गार्ड आए थे फ्री में और एक कवर भी आया था, लेकिन इसके साथ कुछ भी नहीं आया। आज दो सौ रुपये का कवर लगवाया है, ये गार्ड जो इसके ऊपर लगा हुआ ये वाला, और सौ का इसके ऊपर ये कवर लगा है, तो तीन सौ रुपये का खर्चा ऊपर से किया। और ये ज़रूरी भी होता है, क्योंकि क्या होता है, अगर फ़ोन हाथ से छूट जाए, गिर जाए, तो जो इसकी ओरिजिनल डिस्प्ले होती है, अगर उसमें थोड़ी सी स्क्रैच आ जाए, टूट जाए, तो काफ़ी महंगी लगती है। ऊपर वाली जो हम लगवाते हैं दो सौ रुपये की, अगर वो ख़राब भी हो जाती तो उसको हम आसानी से चेंज करवा सकते हैं। तो ये तो सबसे पहले करवाना चाहिए। तो ये मंगवाया है मैंने Samsung Galaxy fifty one, M fifty one ये फ़ोन है। और पहले वाला है जो वो चाइनीज़ फ़ोन है और ये हमारा इंडियन फ़ोन है। बच्चों ने अब की बार मना कर दिया था कि मम्मी अब की बार चाइनीज़ फ़ोन नहीं लेना है, बहुत ख़रीदारी कर ली है चाइना के सामान की, अब की बार इंडिया का फ़ोन लेंगे, क्योंकि इंडिया में बनी हुई चीज़ें मजबूत होती हैं, तो हमें अपनी ही चीज़ें लेनी चाहिए। तो हमारे बच्चे कहते हैं मम्मी स्वदेशी अपनाओ, विदेशी छोड़ो। तो मैंने ये वाला फ़ोन लिया है। अगर आप सब में से किसी को भी ये वाला फ़ोन ख़रीदना हो अमेज़ोन से, तो मुझे आप कमेंट्स करके बता दीजिए। मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट्स बॉक्स में या कम्युनिटी में शेयर कर दूंगी। वहाँ से लिंक ओपन करके आप ये फ़ोन तेईस हज़ार रुपये का वहाँ से ख़रीद सकते हैं। इस पर कोई भी मतलब शिपिंग चार्ज वगैरह नहीं है। ये बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये वहाँ रेट दिखा रहा है, तो उतने में ही मुझे मिला है।
अलग से शिपिंग चार्ज नहीं देना पड़ा है। फ़ोन काफ़ी मुझे तो अच्छा लगा है, आप सबको कैसा लगा आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। तो अब से ब्लॉग मैं इस वाले फ़ोन में बनाया करूँगी, क्योंकि क्या होता है कि अब देखिए जैसे बैठ के बात करनी होती है तो माइक लगाना आसान हो जाता है। किचन में काम कर रही होती हूँ तो कभी इधर जाना है कभी उधर जाना है, माइक को लगा के जब मैं काम करती हूँ तो ये डर रहता है कि कहीं अगर इसकी जो डोरी होती है ये वाली थोड़ी सी अगर खिंच गई तो कहीं ऐसा ना हो कि स्टैंड के साथ ही मेरा फ़ोन गिर जाए और टूट जाए। और अब दूर एक बार फ़ोन रख दिया तो आप लोगों से भी बात होती रहेगी। तो फ्रेंड्स ये आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय।